बालों में आवला पाउडर और नारियल तेल लगाने से दूर होंगी ये 5 समस्याएं आवला और नारियल तेल दोनों ही बालों के लिए बहुत फायदे मंद हैं लेकिन अगर आप नारियल तेल में आवला पाउडर मिलाकर इस मिश्रन को बालों में लगाते हैं तो यह बालों की कई समस्याओं को दूर करने में मदद करता है। बालों का जढ़ना, ड्राइ और फ्रिजी हेर, कमजोर दो मुहे बाल और डैंडरफ जैसी समस्याओं इन दिनों बहुत आम हो गई है। बालों की इन समस्याओं का कारण खराब खानपान और जीवनशेली की आदते हैं। साथ ही शरीर में पोशन की कमी और प्रदूशन में अधिक समय बिताने से भी बालों से जुड़ी समस्याओं होती हैं। लेकिन आवला और नारियल तेल का कॉंबिनेशन बालों की इन सभी समस्याओं से आपको छुटकारा दी दिला सकता है। जी हाँ, आपने बिल्कुल सही सुना। इस लेक में हम आपको बालों में नारियल तेल में आवला पावडर मिलाकर लगाने के पाँच फायदे और लगाने का तरीका बता रहे हैं। बालों के लिए आवला और नारियल तेल के फायदे। आयूरवेद में आवला को इसके औशधिय गुनों के लिए जाना जाता है। यह वितमिन सी से भरपूर होता है और एंटियोक्सिडेंस का एक बहतरीन स्रोथ है। वही नारियल तेल की बात करें तो इसमें एंटियोक्सिडेंस, हेल्दी फैट्स, एंटिफंगल, एंटि जबूत बनाता है। दो, डैंडरफ, स्कैल्ट में खुझली और अलजी आदी समस्याओं से राहत प्रदान करता है। तीन, बालों को नेचुरी मॉइस्चुराइज करने में मदद करता है और ड्राइफरजी, दो मुहे बाल आदी जैसी समस्याओं दूर करता है। चार, सम जैपन की समस्या से बचाने में भी आपकी मदद करता है। आवला और नारियल तेल बालों में कैसे लगाएं। बालों में आवला और नारियल तेल का प्रयोग करना बहुत आसान है। आपको बस नारियल तेल में दो, तीन चम्मच आवला पाउडर या आवला फल को कुचल कर गैस पर पकाना है जब यह अच्छी तरह पक जाए तो तेल को छान ले और एक बर्तन में निकाल ले इससे ठंडा होने दे इस मिश्रंग को नियमित रात को सोने से पहले बालों में लगाएं इससे स्कैल्प की कुछ मिनट मालिश करें और रात भर के लिए छोड़ दे फिर दो तीन बार जरूर लगाएं